मुझे अभी कुछ ही अर्था हुए मैंने वीडियो बनाना शुरू की है और अभी तक जो भी मैंने थोड़ी बहुत वीडियो बनाई है उसमें मुझे इतनी अच्छी नहीं मिल रही हूँ अब इसकी बताने क्या वजया हो सकती है क्योंकि जैसे मैं साउंड क्वालटी चाह रहा था वह जैसे क्लेरिटी इसमें बहुत अच्छी होने चाहिए जब मैं उनको सुनता हूं तो जो साउंड है वो मिझे परफेक्ट नहीं लगती कभी साउंड अब आप हो रही हो थी है इस जैक्ट क्रिप्स साउंड क्वालिटी यानि कि अगले बंदे को जो भी विवयोज अश्को एक एक वर्ट समझ भी आना चाहिए और इसमें कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए हर एक वर्ड जो आप बोल रहे हो वह उसका अगले बंदे को पहुंचना चाहिए एक ही लेवल प सब्सक्राइब है इसको अपडेट किया जाए इसमें जब मैंने कुछ चीजें डूर्णी इंटरनेट के उपर उस पर कुछ वाइड बेस भी थे माइक्रोफोन सेट है पर कुछ वाइलस बेस भी थे परसनली मैं वाइड बेस का फैन नहीं हो क्योंकि इसमाम जो तारें वर और से स्टार्ट हो कि वह है जाती है वह हैंने लेना हो आंधर कि अज यह माइक्रोफोनलेड करना है ध स्कॉण माइक्रोफोन न्हीं के माइक्स हैं तो आज हम इस बॉक्स की क्विक अन्बॉक्सिंग करेंगे और इसको चला के देखेंगे कि कोई फरक भी पड़ता है इसे के नहीं फरक पड़ता है इसको इसे को इसमाल करने से अगर कोई इप्रूव्मेंट हो रही है और फिर हम इसके कौन दन परोग फटम इ करेंगे और इसको compare करेंगे जो हमारा shotgun माइक जो अलवड़ी लगा हुए फूंची ओपर और उसको compare करेंगे कि इसमें कौन दब प्रो किया है और उसका क्या फाइदा नुक्सान आते हैं तो आपने जाना नहीं मैंने त्रिफिक प्ले करने एंट्रो प्ले करने के बाल मैं करेंगे कि यह इसका फास्ट इंप्रेशन किया सा है तो कंपनी नेम है जो मेरे शार्स जासे इसको प्रोनॉंस करना जाहिए वो है पाइफाइड टेकनोलजी कंपनी नेम है जो ब्रैंड नेम है जिसमें यह माइक्रोफून सिस्टम बनाया है जो मॉडल है वो है के 037B और लिए बॉक्स पे जो नीचे दो दो टैक्लाइंज हैं वो मेंसला इसका डिस्प्शन दिया हुए है कि वाइलस लावे लियर हाँ वाइलस लैवेलियर यानि कि एक इसके आदर वो माइक है वो कॉलर बेस है जानिक छो चोटा माइक है जो आप चाह रहे हो कॉलर पर लगाने जे इसके लब हआए कि अग्यां का इसांजाना कीजिए, आप फून के साहथ लिश करना चाहें, फून पे भी यूज कर सकते हैं, अगर गया आप के साहथ कशाश स्पीकर कोई पड़ा हो और गया एक is- को तो थे य। juih कर्सके सकते हैं अन्दो कि बॉक्सिंग हमने कर ली यह देखते हैं कि पार्ट कौन कौन से अवेलेबल हैं अगर आपको मेरी तरह समझ नहीं आ रही कि क्या कि उनके नाम क्या हैं तो इसके बॉक्स के अंदर बहुत आशी इन फर्मेशन दी अगर आपको नजर आएगा यहां उन्होंने दिखाया है नमबर टू पर हैड्सेट माइक्रोफोन हो गया है यह ज्यादा तर जो यूज होता है प्रेंटेशन पर पर लेक्चर जब दे रहे होते हैं यह लाइव इवेंट में यूज हो रहाता है मैं इसका परस्नली पहन नहीं हूँ क्योंकि यह बड़े अटेंशन ग्रैबर है हैं यह साथ पहन के यूज किया जाते यह सैंसितिफ भी जाता है बिल्कुल माॉट के सामें होता है और इसके रलावा रिसीवर है नमबर और यह रिसीवर है हमारा और इसके इलावा जै कुछे केबल से current one by four two one by eight adapter केबल यह सास दीन ही है और ये हैं लेव रिम माइक्र ज्य कि यह जो है यह आपके कॉलर के साथ लगेगा माइक रूपूँ ज्यादा तर लोग इसको यूज करते हैं इसमें डो सेल देलेंगे वह हैं डबल असल डो याद रखेगा कि यह आपको सेल अलएदा लेने पड़ेंगे बॉक के साथ इंक्लूड़ नहीं हो गई है कि कि अभी जो आपको अवाद आ रहे हैं यह मेरे पराहण माइक की आवाज आ रही है कि मेरा पराणा उड्यू सेटप स Cr market r cry आ कंपनी के है और इसका यह मोडिल है ठी आभए अमटेफय आइमपन यह लगा करकिते हैं और देखते हैं कि कितना परकिया अदर मैं उड़ मै करों अपने पराने वोया का जो है औक शॉर्डगन माइक्रोफॉन के साथ मैं नजर करूं तो इसमें जो बेसिक ढ़ेंस है नहीं है जो वोया का है एम एम वान मॉडल माइक्रोफोन इसमें किसी किसम की कोई बैटरी नहीं दलती यह बैटरी डिपेंडेंट्स ही नहीं है इसके अंदर कोई आप चिंपली इसको कैमरे के होच्छु के साथ इसको कुनेक्ट करें और आप इसकी जो तार है वो कनेक्ट कर दें जो एक पेर है वो डबल ए और उसरा जो है टिपल ए है तो बोया के शॉर्टगन माइक है यह व्लागिंग के लिए बहुत अच्छा है अगर आप आउड़ ज्यादा व्लागिंग कर दे हैं आप हाइकिंग कर रहे हैं या किसी जगह आउड़ के ओपर आप कोई रिकॉर्ड अगर आप दूर चल जाएंगी अपने कैमरे से तो हो सकता है इसकी सेंसिस्टिविटी जो है इसकी नहीं होगी कि आपके वाइस को कैप्चर कर लें जब के वाइलेस इस सिस्टम का यह एड़़ांटेज जो हमने फाइफान अभी यूस किया इसका यह कि आप जितना मरदी तब दूर चल जाएं राउंड 40 फीट या 50 फीट चल जाएं तब भी इसकी जो वाइस सेंसिस्टिविटी है वो आपकी कैमरे में बढ़ी अच्छी रिकॉर्ड होगी इसका सबसे बड़ा यह एड़़ांटेज आप अपने कैमरे को कहें भी आप रह सकते हैं और आप इसको अब तक जो फर्स इंप्रेशन में युम्रेशन में जो फाइफन के नजर आ रहे हैं फाइफन वाइलेस सिस्टम के जो नजर में पील हो रहे हैं नमबर वन जो जो इसका फाइदा है वो यह है किसी रेंज बहुत हैं आप इसको अरांड 40 तू 50 फीट तक ले जाएं अगर अगर आप लाइन ऑफ सामने रहेंगे तो में भी 100 पीट पीट पी आपको वाइज करता रहेगा और अगर आप लाइन अव साथ जाते हैं तो मेरा किया थार्टी तू 40 पीट तक आपको फिर भी यह परवाइट करेगी सांग इसके लावा जो सबसे बड़ा एक और जो में 35 डॉलर प्राइट कंपेर तू दूसरे जितने भी आपको मार्केट में अवेलेबल हैं वाइलस बेस माइक्रोफून यह कुछ भी नहीं है 35 डॉलर आपको 35 डॉलर में माइक्रोफून जो मिल रहे हैं और यह में खाल है कि सबसे बड़ा एड़ाइज है क्योंकि यह मोस्ट इस बड़ाइबल वाइलस बेस माइक्रोफून सिस्टम है एक और बड़ा एड़ाइज है किसके साथ दो किसम के माइक्स मिल रहे हैं एक रवेलियर है जिसको कॉलर बेस माइक कह लें और दूसरा जो ऑप्शन है वो हैड़सेट बेस है जो मैंने भी तक यूज नहीं किया यह भी आप प्रिजनेशन पर या कॉन्फरंस जो रिकॉर्ड होती है या लाइप कॉंसरेसिस में या लेक्चर जब आप दे रहे होते हैं अस वक्ता आप इसको यूज कर सकते हैं जानि कि अब अंडर दा शेडिस के वाइड ला सकते हैं और यहां कॉलर पे कहीं भी यह लिए दोनों में एक एक पिर सेल का लिल रहे हैं में टिपल ए डाल रहे हैं और इसको आपने बटन को से अन करने और खुझ यह अब तक पसंद नहीं आई इसमें कुछ चीरें जो कि मैंने नोट की हैं लाइक इसकी बिल्ड क्वाल्टी वो तनी अच्छी नहीं हैं अगर आ इसको ना थोड़ा केर पूली इसको यूज करना पड़ेगा वनना यह हो सकता है कि टूट जाए यह स्क्रैचिस उपर बढ़ जाए तार जो है इसके कुनेक्टर जाएं वो खराब लगते हैं तो इसकी क्वालिटी सॉलिड ब्रिजिट नहीं है इसको केर पूली इसको इसक कुछ की नहीं है 25 डॉलर की प्रेंज में पिर भी यह बेतरी नॉप्शन है और थोड़ा बेड़ क्वालिटी है वो मैंना बता दी इसकी इतनी अच्छी नहीं है प्राइस के साफ़ से ठीक ही है यह एक में ट्रिपल यह सेल का प्यर दाला हुए और एक में डबल ए डबल ए कि मेरा ख्याल है कि अगर टाइप के होते तो ज्यादा बेतर होते हैं जो यूजर्स हैं उनको मैंनेज करना असान होता तो अब यह भी हजीब चीज है कि एक में आपने डबल ए दे दियो रहेगा आपने टेपल ले के सेल हैं वो आपने बैटरी हैं वो यूज करनी होंगी और इसमें एक और जिस चीज है जो मुझे अच्छे नहीं लगी वो डिजाइन पॉन्ट उप यूज है कि जब आप इसमें कुनेक्टिविटी आप जब आप कुनेक्ट करते हैं तो बटन अन करेंगे तो आपको शुरू में यह ग्रीन लाइट देगा अक्वादिंग टू इसको रेड़ होना चाहिए अब यह पता नहीं क्या सोच कि है नोने कलर बखे से साइंग किया थे कलर कोड मगर मेरा ख्याला की कलर कोड ऑपज़ेट होने चाहिए बड़ा एजिली हम कंक्लूड कर सकते हैं कि बिजन दिस प्राइस राइज ऑफ ठाइफ डॉलर आपको इस इतना सस्ता आपको नहीं मिलेगा कोई भी और वाइलस बेस माइक्रोफून सिस्टम इस गुड़ नॉट ग्रीट बट इस तेल मच बेटर एक्सलेंट वैल्यू ऑफ दिस प्राइस मेरा ख्याल है कि यह बहत्रीन ऑप्शन है इस बिजन दिस प्राइस रेंज अगर आग को पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक दूरूर की जाएगा और मेरे चैनल को सब्स्राइब दूरूर की जाएगा इंशालला सी यू सून इन दे नेक्स वीडियो टेकियू